फाइनली वाई अपने एथर का रिस्ता स्कूटर अपने पास आच चुका ये वाई एथर का फैमिली स्कूटर इस वीडियो में आपको बताओं कि एथर की रिस्ता स्कूटर मुझे क्या अच्छा लगा क्या लगा बेकार सबसे पहले स्टाट करते है इसकी प्राइजिंग से प्रोपेक लेना है तो उसके लिए अलग से पैसे देने पड़ेंगे आप इसी स्कूटर नो देखते हैं पहली जो इंप्रेशन को होगा जो दिमाग में जाती है वह आती है बढ़ा स्कूटर ने बड़ा है जो इतर कह रहा है कि आप तक का बिगस्ट होगा होगा इतर चोटे लगते हैं लेकिन यह काफी बड़ा है और आपको रेफरेंस के लिए मैं साइड में खड़ा हो जाता हूं थोड़ा सा बड़ा नजर आ रहा होगा तो मुझे यह आइक्यूब जैसी और पूरे जो पैनल है यह थोड़े से आपको एथर फ्रेंडली नहीं लेंगे रीजन इसका यह एथर काफी शार्प एजी स्कूटर बनाता था लेकिन यह वाला थोड़ी वाइट देरा है टीवेस आईक्योग की लाइट की बाद करें तो यहीं पर आपको हाई बीम लोग इसमें चाबी आईगी और यह इसकी चाबी चाबी लगा कर दिखाते हो भाइस तो यह वाइस की लोग भीम हमने घर रखेंश हाइब पर कर देते हैं और यह पूरा लाइट वाला सिस्टम है काफी क्लीन और अच्छी सी लग रही है विल्ट की बात करें तो सब्सक्राइब और यह आगी है वाइस का रिफ्लेक्टर टेलिस्कोपिक सस्पेंशन है फ्रेंट में टायर साइज की बात करें तो भाई कितना है यह बाई नबबबाई नबबगा 12 इंच का एलोई विल और लग की बात करें तो टीविस से मिलता जूलता लग रहा है लेकि जो मैं को बहुत अच्छा कर दिया है पहले के मुकाबले उपर भी टकरा रहा है नहीं आगे है आगे भी जगा है यहां पर आपको देखने को मिल जाता है एक हुक यहां पर आगे चावी लगाने की जगा यहां पर फास्चार्जिंग का पोर्ट युकिन की यह पीछे चलते हैं तो यहां पर आपको फूट पैक देखने को मिल जाती है यह कवर सा लगा रख कहा है इस कवर के अंदर कि आ है कुछ नहीं है इसके इंदर ब्रेक आपको यहां पर दिख रही होंगे यह स्प्रिंग वगेरा और यहां पर कुछ नहीं है बागी जो टै grad इस पीछे वो यह इनका सो बाई असी बारा इंच का वील पीछे की तरफ आए इस वाली युनिट में आपको बाल सनुज़रा रहा है कर पेंट क्वाइल्टी में अच्छी है यहां पर आगे इस टॉप लाइट साइड में इंडिगेटर सारे इन बिल्ट है पूरा इंडिट एक लग रहा है यहां पर यहां पर नमबर प्लेट के लाइट यहां पर लग रही है तो यहां पर पीछे आते हैं तो यहां पर यहां पर कुछ कनेक्शन होंगे अब भी मुझे तो नहीं दिख रहा है से बताओ तो यह वाले अरिया में आपको रिजदा दिखने को मिल जाता है और यह जी मोडल है इनके तीन मोडल आते हैं एस जी और एक प्लस कहलो यहां पर जी बड़ी बैटरी पैक वाला कहलो पहले यहां से लेकि यहां तक का पूर पीछे ब्लैंडिंग आ जाती है अथर की कितनी कुष्ण यह कितनी सौफटर है टाइट है कैसी है और कितनी बड़ी है असलोगी कुष्ण की दो मैं काउंगा सॉफ्टर है इनके जो पहले स्कूटर है उनसे लेकिन अभी भी ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा सॉफ्ट सीट है यह थोड़ीचे टाइट अभी भी है और लेंद की बात करें तो यह गई भाई इसकी लेंद मैं पूरा कमफर्टेबली बैठा हुआ हूँ और अगर मैं इसमें थोड़ा ओड जोड़ू तो एक दो आ गए थोड़ा सो जोड़ू तो तीन तीन वंदब आ सकते हैं कोई बड़ी बात नहीं है बड़ी है और हागर आप कंपेर करोगे से हीरो वीड़ा से जो की सबसे बड़ी सीट नदेर आती है मुझे सेग्मेंट के अंदर मुझे लग है यह उसके जितनी ही है वागी आमना सामना हम कभी फ्यूचर में करेंगे लेकिन लग रहा है कि उससे 19-20 का अंतर होगी काफी बड़ी है उसका बात करते हैं पर हम डैश्वोड की डैश्वोड में क्या देखने को मिल जाते हैं जिसकी विजबिलिटी में कहूंगा यहां पर आ चुकी है तो सेम से ही लग रहे है और यहां पर यहां पर देखने को मिलेंगे अलगले मोडल में सभी में सबसे मोडल है उसके इंदर आपको डॉट देखने को मिलेगी एथर 450S वाली जबकि रिस्ता जैड के अंदर आपको साथ इंच की नौन टच्टी अपलाते है वह थोड़ी सी जादा अच्छी होती है यह मुझे थोड़ी सी बेसिक नजर आ रही है उससे कंपेर करें तो और थोड़े स्पेक्स की बात कर लेते हैं इसके अंदर में क्या क्या देखने को मिलता है तो तीन मोडल है तीनों में ही जो मोटर है जो पीछे लगी साथ उसकंदर 20 डिगरी ग्रेडिबिलिटी है यह जो एक सो पांच किरेंज जो जी प्लस वाला मोडल है उसकंदर आपको देखने को लिगी 125 किरी पर चार्जिंग की बात करें यहां पर चार्जिंग टाइम वह यह इनका बाई स्लो वाला थेटर जो मुझे पसंद नहीं आ जीरो टू एटी साथ घंटे तो उसके बाद 9-10 गंटे लेगा फुल चार्ज होने में इसके लाव फास चार्जिंग सभी मोडल में अवेलेबल है 15 किलोमेटर के चार्जिंग आपको मिल जाएगी 10 मिनिट के अंदर इतर ने और चीज अनौन्स करी है जैसे इन्होंने अप सब्सक्राइब करने हैं जब ही पता चलेगा स्कूटर चलने चलाने पर परफॉरमस कैसी है सब कुछ सेट के अंदर आपको पकड़ने का हैंडल सादे रखा जिससे आप स्कूटर को ऐसे खोल देते हो यह चीज आप नोटिस करोगे कि यह और यह टकराते हैं तो थोड़ा स अब यह पर यह पर चॉटे गए नहीं तकराता है यहां पर आपको फ्लेक्स देखने को मिलता है थोड़ा स्कूटर देख अब दिख रहा है अब यह इसलिए हो रहा है कि सीट भी बहुत बड़ी है यहां से लेकर यहां तक ही है लेकिन इस परकार से हिलता है यह पूरे 34 ल आपको दिख रहा होगा एक स्कूटर में आपको जाएगा तक प्लेन में ज्यादा कमफटेबल होता है कुछ भी समान रखना यहां पर लाइट आज आती है जो कि अच्छी चीज है यहां पर चार्जर आपको दूसरी चार्जर एसे लेकित जिस से आपको हैंद्यों यहां पिट हो जाएगा इस तरीके से यहां से अटेच हो जाता है और यहीं पर लगेगी जिससे मोबाइल चार्ज होगा या नहीं दिया है अगर यूएस बीचारज इस लो पैसो की आएगी फिर जाके यूएस बीचारजिंग मिलेगी आपके फोन को चार्ज करने के लिए यह देखने को मिल जाता है अब बेकार क्या लगा तो सबसे पहला बेस मोडल में आपको ना ही एथर का मैजिक ट्विस देखने को मिलता है ना ही इसके कंट्रोल दोनों ही काफी तकड़े फीचर है इवन अगर आप इनका प्रोपैक भी लोग एक्स्रा पैसे देखे तो भी आज की जमाने में भी यह वारंटी तीन साले पर तीस हजार किलोमेटर के दे रहे हैं जबके इनका कॉमडेटर ओला आठ साल की वारंटी दे रहा है आज भी यह दर वह स्लो चार्जिंग वाला गेम खेल रहा है वाई जहां पर साड़े 300 वाट का चार्जर देते हैं अगर स्पीड मोड है जिप और स्मार्ट इको प्लस यहां पर जो स्पीड है वो भी सभी में सिमिलर है एक लाग पंतालिस हिजार कलो या फिर एक लाग दस हिजार कलो पफोर्मेंस में कोई भी डिफ्रेंस नहीं है तो यह दबा यह दर कर इसने लेक्रिक की स्कूटर अब यह हों झाल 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 झाल